आज हम बात करने जा रहे हैं trigonometry की। देखिए trigonometry अभी आपने पढ़ी तो है नहीं नाइन्थ में, इसको पहले समझ लीजिए, बहुत बेसिक से शुरू करेंगे। देखो trigonometry को कहा जाता है ट्राइगॉन। अगर इसका फुल फॉर्म हम कहें ट्राइगॉन प्लस मेट्रॉन। ट्राइगॉन का मतलब है यहां ट्रायंगल और मेट्रॉन का मतलब है मेजरमेंट। मेजरमेंट यानी कि मैं यहां पर ट्रायंगल का मेजरमेंट करने जा रहा हूं। ट्रायंगल का मेजरमेंट का मतलब ट्रायंगल में क्या क्या होता है भाई? ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं। आवाज आ रही है मेरी? तीन साइड्स होती हैं और तीन एंगल्स होते हैं, तो उन्हीं के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। लेकिन आपके स्टैंडर्ड में जो trigonometry है वो राइट एंगल ट्रायंगल पर बेस्ड है। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब होता है तीन प्रकार के आपने ट्रायंगल्स पढ़े हैं। देखिए ट्रायंगल्स के नाम एक तो उनके साइड्स के हिसाब से दिए जाते हैं और दूसरा नाम उनके एंगल्स के हिसाब से दिए जाते हैं। मतलब उनकी जो नेमिंग होती है ना, जैसे कुछ लोगों को हाइट के हिसाब से नाम कहेंगे, वो लंबा व्यक्ति, छोटा व्यक्ति, कुछ को कलर के हिसाब से कहा जाता है। उसी प्रकार के ट्रायंगल के जो नाम होते हैं, कुछ ट्रायंगल्स के नाम साइड्स के हिसाब से दिए जाते हैं। जैसे जिन ट्रायंगल्स की, जिस ट्रायंगल की सभी साइड्स इक्वल होती हैं उन्हें क्या कहते हैं हम? Equilateral triangle. अगर दो साइड इक्वल हैं तो आइसोसेलेस ट्रायंगल, और तीनों और तीनों साइड डिफरेंट हैं तो स्केलन ट्रायंगल कहते हैं। तो ये नेमिंग किस किस हिसाब से हुई है? According to the sides. दूसरा एंगल के हिसाब से देते हैं। अगर किसी भी ट्रायंगल के तीनों एंगल्स एक्यूट हैं, एक्यूट का मतलब लेस देन 90 डिग्री, तो उसका नाम क्या दिया जाता है? Acute angled triangle. इसका नाम क्या देते हैं? Acute angled triangle. अगर मान लिया सभी एंगल ऑब्ट्यूज हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते हैं। तो अगर एक ट्रायंगल एक एंगल ऑब्ट्यूज हो जाए तो इसका नाम क्या हो जाएगा? Obtuse angled triangle. और अगर एक एंगल राइट हो जाए 90 डिग्री तो इसको कहते हैं राइट एंगल्ड ट्रायंगल। तो तीन तीन तरीके से हमने नाम दिए। एक तो तीन नाम उसके हुए अकॉर्डिंग टू द साइड्स और तीन नाम हुए अकॉर्डिंग टू their angles. ठीक है। अच्छा, आपकी trigonometry राइट एंगल ट्रायंगल पर बेस्ड है, तो हम राइट एंगल ट्रायंगल को लेकर के बात करेंगे। देखिए राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है? वो ट्रायंगल जिसकी एक साइड सॉरी एक एंगल 90 डिग्री हो।
तो एक ट्रायंगल जिसका एक angle, one angle is 90 degree is known as right angle. ये आपका राइट एंगल हो गया। अब राइट एंगल में तीन साइड्स होती हैं, तीन के अलग-अलग नाम हैं। 90 डिग्री के सामने जो साइड होती है उसको हम कहते हैं हाइपोटेन्यूज। इसको क्या कहते हैं? हाइपोटेन्यूज, टेन्यूस। अच्छा, अब दो साइड और बची, एक परपेंडिकुलर और एक बेस। परपेंडिकुलर और बेस के नेमिंग जो है वो डिफरेंट तरीके से होती है। देखिए ध्यान से, जरा सावधान रहिएगा। जिस एंगल के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, ये एंगल लिया सी। एंगल्स के नाम भी दिए जाते हैं जैसे alpha, beta, gamma, theta, phi. मैंने इसको मान लिया थीटा। जिस एंगल के बारे में हम बात करेंगे उस एंगल के सामने की साइड को हम कहेंगे क्या? परपेंडिकुलर। तो ये साइड हो गया परपेंडिकुलर। अब तीसरी साइड जो बची वो बेचारी है, बेचारी मतलब बेस। तो हाइपोटेन्यूज क्या होता है? राइट एंगल ट्रायंगल 90 डिग्री के सामने के साइड को हम हाइपोटेन्यूज कहते हैं। जिस एंगल के बारे में हम बात कर रहे हैं उस एंगल के सामने की साइड को परपेंडिकुलर कहते हैं, और थर्ड साइड जो बची हुई साइड है that is base. मतलब अगर मैं इस ट्रायंगल के बारे में बात करता, इस एंगल के बारे में, देखिए ध्यान से, ये एंगल हम लेते तो परपेंडिकुलर क्या होता? इसके सामने की साइड, और जो बची हुई साइड वो बेस होगी। तो बेस और परपेंडिकुलर का जो नाम है या उसका जो आप चयन करेंगे, चूज करेंगे, वो अकॉर्डिंग टू द एंगल करेंगे। अच्छा, अब तीन साइड्स हैं, दो दो साइड का रेशियो हमने लिया और उनका नाम दिया ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो। क्या दिया? Trigonometrical ratio, trigonometrical ratio, metrical ratio. Ratio का मतलब आप समझ गए, साइड, दो साइड आपको लेनी है, रेशियो दो नंबर में होता है। हमारे पास तीन साइड्स हैं, तो तीन साइड्स के हिसाब से आप इनके रेशियो निकालेंगे। पहले हम क्या करेंगे, परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो लिखेंगे, कोई भी लिख लीजिएगा। इसका हमने नाम दिया साइन। देखिए केवल साइन लिखोगे तो एस I N E लिखोगे, ठीक है, लेकिन जब थीटा बनाओगे तो इसको लिखेंगे साइन थीटा। तो sine theta is equal to क्या हो गया, P upon H, perpendicular upon hypotenuse. ये विजिबल है ना। अच्छा, दूसरा होता है cos theta, base upon hypotenuse, और तीसरा होता है tan theta, ये होता है perpendicular upon base. Sine theta P upon H, P मतलब परपेंडिकुलर, एच का मतलब हाइपोटेन्यूज और बी का मतलब base. Cos theta B upon H और tan theta P upon B. ये मेन तीन ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, मेन तीन ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, अदर थ्री भी हैं। अब देखिए साइन, अब इसको याद कैसे करें, अब याद करने का तरीका हम बता रहे हैं। साइन का जो उल्टा भी करना पड़ेगा ना इसको, अब उल्टा बाद में करते हैं। ये पहला है, ये दूसरा है, ये तीसरा है। अब देखिए चौथा क्या होता है। अब इनको पलटना शुरू करेंगे हम, क्योंकि तीन साइड्स थी, दो दो का रेशियो तो आ गया। अब इनको पलटना शुरू करते हैं। देखिए जब हम लिखेंगे कॉट थीटा, तो कॉट में क्या करेंगे, टेन का जो उल्टा होता है, रेसिप्रोकल होता है, उसको कॉट कहते हैं। यानी इसको हम चाहें तो वन अपान कॉट थीटा लिख सकते हैं। टेन का रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉट थीटा। देखिए नई चीज है, लर्न करना पड़ेगा आपको। तो देखिए जब tan theta P upon B होता है तो कॉट थीटा क्या हो जाएगा, बी अपान पी। टेन का रेसिप्रोकल कॉट होता है तो कॉट का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, टेन। तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा वन अपान टेन थीटा। भाई अगर टेन का रेसिप्रोकल कॉट है तो अल्टीमेटली कॉट का रेसिप्रोकल टेन हो जाएगा। इसके बाद अगला है सेक थीटा, SEC। ठीक है, ये शॉर्ट नेम है उनके। जैसे टेन को टेंजेंट कहते हैं, सेक को सीकेंट कहते हैं, कॉट को कोटेंजेंट कहते हैं, इनके भी नाम लिखवाएंगे आपको। सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का उल्टा होता है, यानी कॉस का रेसिप्रोकल है सेक थीटा। अब अगर cos theta B upon H है तो सेक थीटा क्या हो जाएगा, एच अपान बी। अब आप कह रहे हैं भाई कॉस का उल्टा सेक, तो सेक का उल्टा क्या हो जाएगा, cos theta, one upon cos theta. उसी प्रकार से साइन का उल्टा होता है कॉसेक थीटा, कॉसेक थीटा। तो अगला है कॉसेक थीटा। साइन थीटा है पी अपान एच, तो ये हो जाएगा एच अपान पी, और ये उल्टा हो जाएगा वन अपान साइन थीटा। <clears throat> तो मेन थ्री ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, साइन कॉस टेन, और थ्री हो गए उनके रेसिप्रोकल। साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक, कॉस का रेसिप्रोकल सेक और टेन का रेसिप्रोकल कॉट। इन्हें नोट करिएगा। पी, बी और एच परपेंडिकुलर, बेस और हाइपोटेन्यूज, इनका जो नेमिंग का तरीका है, इनको नाम देने का तरीका है, ये आपको याद होना चाहिए। 90 डिग्री के सामने की साइड को हम क्या कहते हैं, हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर का डिसीजन कैसे होता है? जो एंगल हम यूज कर रहे होते हैं उसके सामने के साइड को परपेंडिकुलर और थर्ड साइड बची हुई साइड that is base. अब इसको याद कैसे करें? इसको याद करने का तरीका देखिए, अलग-अलग टीचर अलग बताते हैं। फिलहाल एक नाम है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अब वो कुछ भी बोल सकते हैं। <clears throat> पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, सबका एक एक वर्ड ले लिया हमने। पहला है एस, दूसरा है सी, तीसरा है टी। नाम याद हो गया? नाम चाहे पूरा लिख भी लीजिए आप याद करने के लिए, ठीक है। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, अपनी जानकारी के लिए लिख रहे हैं आप। <clears throat> P, देखिए पहला है एस, एस मतलब साइन, एस का मतलब साइन, क्या हो जाएगा? पी अपान एच। साइन क्या लिखा है? P upon H. सी का मतलब कॉस, कॉस क्या होता है? B upon H, B upon H. T का मतलब क्या होता है? Tan, P upon B, P upon B. याद हो गया? तो ये तीन जो बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं, साइन, कॉस और टेन, इनके फुल, उनको याद करने का तरीका है। साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक होता है। अब अगर साइन आपको मालूम है पी अपान एच होता है तो कॉसेक क्या हो जाएगा? एच अपान पी हो जाएगा। कॉस का रेसिप्रोकल सेक होता है तो कॉस अगर बी अपान एच है तो सेक एच अपान बी हो जाएगा। टेन का रेसिप्रोकल बी अपान पी है और टेन का जो रेसिप्रोकल होता है वो कॉट होता है, तो कॉट आपका बी अपान पी हो जाएगा। ये याद रहेगा, इसे नोट करें पहले आप, फिर आगे हम बात करते हैं। ओके, देखिए जो हम साइन कॉस टेन लिख रहे हैं ये एक्चुअली में किसी का शॉर्ट नेम लिखा है हमने, तो वो किसके शॉर्टकट हैं वो जरा समझ लीजिए पहले, क्योंकि कभी-कभी मान लिया एग्जाम में पूरा नाम दे दिया जानबूझ करके कि find the cosine of the angle. अब आपने कहा सब कोसाइन तो हमने पढ़ा नहीं, तो देखिए जो साइन हमने लिखा ना, एस आई एन लिखा है हमने, साइन, साइन थीटा, एक्चुअली में पूरा नाम होता है S I N E, sine theta ऐसे लिखा जाता है। दूसरा नाम जो हम कॉस लिख रहे हैं, कॉस थीटा, ये पूरा नाम कोसाइन होता है, कोसाइन ऑफ थीटा। तीसरा हम नाम लिख रहे हैं टेन थीटा, तो एक्चुअली ये टेंजेंट होता है, tangent of theta. Full name जो इसका है, Parth ji good evening, good evening, आप लेट हो गए थोड़ा सा।
अच्छा, जरा मैं थोड़ा सा बेसिक बता दिया है, उसको दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है, ये समझिएगा। पहला हम लिखेंगे साइन थीटा, जरा समझिएगा, यहां से स्टार्ट कर रहे हैं। क्या लिखेंगे? साइन थीटा। इसका पूरा नाम होता है साइन थीटा, इसको उल्टा लिखने जा रहे हैं। पहला है sine theta, S I N E लिखा जाता है एक्चुअली में, लेकिन शॉर्ट में इसको लिखा जाता है sine theta, S I N E गायब कर दिया जाता है। ये होता है perpendicular upon hypotenuse, P upon H, यानी परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज के रेशियो का नाम क्या दिया गया है? Sine theta. देखो नई चीज है, थोड़ा याद करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा होता है कोसाइन थीटा, इसका पहले पूरा नाम लिख रहे हैं हम, कोसाइन थीटा। इसको शॉर्ट में लिखेंगे कॉस थीटा, नाम कॉस हम लिखेंगे यहां पर। ये दोनों सेम है लेकिन लिखा ये जाएगा, जो जनरल बोलचाल में है वो ये लिखा जाएगा। कॉस थीटा होता है बेस अपान हाइपोटेन्यूज। तीसरा होता है टेंजेंट थीटा, टेंजेंट थीटा, इसका नाम दिया जाएगा शॉर्ट में टेन थीटा, ये होता है परपेंडिकुलर अपान बेस। आदित्य साहब फुल फॉर्म भी बताते जा रहे हैं, लिखते जाइएगा, ठीक है। अच्छा, अब देखिए ध्यान से, ये तीन हो गए। ये जो तीन है ये तीन बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं। ये तीन कैसे हैं? बेसिक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज हैं। इनको याद करने का तरीका देखिएगा, इसको याद करते हैं, एक नाम है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इन्हें याद कर लीजिएगा और कहीं पर नाम लिख लीजिएगा, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। इन्हें याद करने के लिए क्या आता है, पहला हो गया एस, दूसरा हो गया सी, तीसरा हो गया टी। मतलब sine theta P upon H, sine theta P upon H, cos theta B upon H, cos theta B upon H, tan theta P upon B, tan theta P upon B. इसको याद करने का तरीका है, नेमिंग का जो फुल फॉर्म है वो अलग अलग टीचर अलग कहते हैं, जनरली बोला जाता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अब देखिए, अब हमने क्या किया, दो दो साइड का तो रेशियो हो गया, अब इसको पलटना शुरू किया हमने, एच अपान पी कर दिया, एच अपान बी कर दिया और P upon B, B upon P कर दिया। तो इनका जो रेसिप्रोकल किया तो इनके तीन नाम और आए। एक नाम आया कॉट थीटा, इसका पूरा नाम मैं लिखवाता हूं पहले, इसका फुल नेम क्या है, इसका फुल नेम है कोटेंजेंट, को टेंजेंट थीटा, इसको शॉर्ट में लिखा जाता है कॉट थीटा। आपकी जो बुक में लिखा होगा कॉट थीटा लिखा हुआ है, लेकिन मान लिया किसी एग्जाम में एग्जामिनर ने लिख दिया को टेंजेंट थीटा, तो इसको कंफ्यूज मत होना, वो कॉट थीटा है। कॉट थीटा किसका उल्टा होता है? टेंजेंट। टेंजेंट का को, टेंजेंट का उल्टा। टेन थीटा क्या है? पी अपान बी, तो कॉट हो गया है बी अपान पी। अब देखिए हमने कहा टेन का रेसिप्रोकल कॉट, तो कॉट का रेसिप्रोकल टेन हो जाएगा, यानी कि टेन को वन अपान कॉट थीटा लिखा जाए तो कॉट को वन अपान टेन थीटा लिख सकते हैं। सही कह रहा हूं मैं? अगर टेन को मैं वन अपान कॉट लिख रहा हूं तो कॉट को वन अपान टेन लिख सकते हैं। इसी प्रकार से कॉस का जो उल्टा होता है वो होता है कोसिकेंट, कोसिकेंट थीटा, इसको लिखा जाता है कॉसेक थीटा, सॉरी इसका साइन का उल्टा है, इसको लिखते हैं कॉसेक थीटा, यानी कॉसेक को कोसिकेंट भी लिखा जाता है। साइन क्या होता है? पी अपान एच, और हमने कहा इसका उल्टा कोसिकेंट है, कॉसेक है, इसको एच अपान पी लिखते हैं। और ये किसका होता है उल्टा? साइन का उल्टा होता है, और साइन का उल्टा कॉसेक होता है, यानी कॉसेक का उल्टा साइन और साइन का उल्टा कॉसेक। अगला है secant of theta. Secant theta, secant कहीं सुना है आपने नाम, कहीं और भी सुना है आपने? सीकेंट किसे कहते हैं? सर्कल में एक ऐसी लाइन जो उसको क्रॉस करते हुए आर पर चली जाती है, उसको हम सीकेंट कहते हैं। वो वाला ये नहीं है, लेकिन नाम आया इसलिए हमने आपसे पूछा। तो सीकेंट थीटा को हम शॉर्ट में लिखेंगे सेक थीटा, और ये किसका उल्टा होता है? कॉस का। कॉस का बी अपान एच, तो इसका h upon b is equal to one upon cos theta, तो कॉस उल्टा हो जाएगा सेक थीटा का। तो समझ में आई बात, नहीं आई? देखो आप इसको छुपा लीजिएगा, इधर देखिए, इसको मत लिखिएगा, अपनी जानकारी के लिए लिख लीजिए फिलहाल। आपको याद ये करने हैं sine theta, cos theta, tan theta, cot, cosec और सेक। नोट करिए इसको। यानी आपने ये तो डिसाइड करना देख लिया कि कैसे साइड्स को डिसाइड किया जाता है। नई चीज है, ध्यान से सुनिएगा। 90 डिग्री के सामने की साइड को एच लिखते हैं, हाइपोटेन्यूज लिखते हैं। अब बची दो साइड्स, दो साइड्स का नाम होगा परपेंडिकुलर और बेस। जिस एंगल को हम ले रहे होते हैं, कंसीडर कर रहे होते हैं, मान लिया हमने ये वाला एंगल कंसीडर किया तो इसके सामने की साइड को परपेंडिकुलर कहते हैं और थर्ड साइड को बेस कहते हैं। अब दो दो साइड का रेशियो लेना है और उसकी नेमिंग करनी है, तो हमने पहले पी अपान एच किया, पंडित बद्री प्रसाद से, फिर बी अपान एच किया, फिर पी अपान एच की, पी अपान बी किया। ये साइन थीटा हो गया, ये कॉस थीटा हो गया, ये टेन थीटा हो गया। साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक और टेन का उल्टा कॉट। तो तीन हो गए सीधे सीधे रेशियो और तीन हो गए उल्टे रेशियो। तो कुल trigonometrical रेशियो कितने हो गए? छह। आपकी trigonometry राइट एंगल ट्रायंगल पे बेस है। आगे चल के आपको कुछ आगे पढ़ाया जाएगा कि उसमें कोई भी ट्रायंगल आप ले सकते हैं, उसमें बहुत सारे रूल्स बताए जाएंगे। फिलहाल आपका इतना ही कॉन्सेप्ट है, इसको नोट कर लिया आपने। अब जरा देखिए कुछ और बातें करते हैं। अब देखिए सबसे पहला तो आपको कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो करने के लिए तीन साइड्स चाहिए, और तीन साइड में अगर दो साइड्स मालूम हो, राइट एंगल ट्रायंगल की बात हो रही है, अगर दो साइड्स मालूम हो तो तीसरी साइड निकालने का मेथड आपके पास होता है। ये आपने पढ़ा है पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम क्या उन्होंने बताया था कि in any right angle triangle the square on the hypotenuse is equal to the sum of the square on other two sides, am I right? यानी उन्होंने कहा था कि हाइपोटेन्यूज का जो स्क्वायर होता है वो इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस, इसको एल्टीट्यूड भी बोल देते हैं कहीं कहीं पर, परपेंडिकुलर चूंकि हाइट होती है, ये वर्टिकल हाइट होती है, तो कहीं कहीं पर एल्टीट्यूड बोल देते हैं, plus base to the square. अब सिंपल सी बात है, अगर राइट एंगल ट्रायंगल में दो साइड्स दी हुई होंगी तो तीसरी साइड अपने आप हम निकाल लेंगे, एम आई राइट? तो तीनों साइड मालूम हो जाएंगी तो जितने भी छह ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो हैं सब निकाल लेंगे। बेसिक आपको याद होना चाहिए S C T, sine cos tan, Pandit Badri Prasad हर हर बोले, याद कर लीजिए बिल्कुल, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, S C T, sine cos tan, P upon H, B upon H, P upon B. जिस पेज में भी आप लगा रहे हो ये ऊपर पंडित जी को पहले बैठा लीजिएगा, फिर इनसे पूछेगा भाई साहब क्या करें हम, पंडित जी अपने आप बता देंगे, ठीक है। और इनको उल्टा करते जाओगे तो इनके नाम याद कर लीजिए, साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का सेक और टेन का कॉट, तो ये पंडित जी आपकी हेल्प कर देंगे, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करने जा रहे हैं, अच्छा एक चीज और, बुक ले ली थी आपने आदित्य साहब, बुक ले ली आपने?
चलिए कोई बात नहीं, चलिए देख लीजिएगा। देखिए एक चीज और समझिएगा, हमने कहा sine theta is the reciprocal of cosec theta, तो अगर मैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं और आपसे कह दूं कि sine theta into cosec theta क्या होता है, तो आप क्या बोलेंगे? वन होता है। आता सबको है, लेकिन उन्होंने शॉर्ट में पूछ दिया what is the value of sine theta into cosec theta, तो this value will be one. दूसरा, कॉस थीटा का जो उल्टा है रेसिप्रोकल क्या होता है? सेक थीटा होता है। अगर मैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो एक आएगा cos theta into sec theta is equal to, ये भी वन होता है। ये बहुत बड़ी चीज नहीं है, लेकिन जब ये आता है ना तो स्टूडेंट घूम जाता है पहले, तो ये करेंगे क्या इसको। तो सबसे पहली चीज तो आप ये याद कर लीजिए, बिल्कुल मेमोराइज कर लीजिएगा कि किस ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो का रेसिप्रोकल क्या कहलाता है। साइन का रेसिप्रोकल क्या है, तो जो साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक है तो कॉसेक का रेसिप्रोकल साइन होगा। उसी प्रकार से टैन थीटा का रेसिप्रोकल होता है कॉट थीटा, तो अगर मैं इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करूं तो tan theta into cot theta is equal to one. तो ये एक रिजल्ट कुछ है, उन्हें याद कर लीजिए फिलहाल। अब देखिए, हमने भी कहा किसी भी ट्रायंगल में आपको डिसाइड करना है साइड्स। अगर आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो दिया हो और अदर निकलवा रहे हो तो इसका तरीका क्या होता है, देखिए ध्यान से। मान लिया हमने कोई भी एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो आपको दे दिया, एक एग्जाम्पल के तौर पर हमने दिया कि if sine A is equal to three up two upon three, two upon three, find the other five trigonometrical ratios. तो देखिए यहां पर डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, आप डायग्राम बनाओ, थीटा लिखो, फिर परपेंडिकुलर डिसाइड करो, कोई जरूरत नहीं है। Sine theta P upon H होता है, तो पी यहां पर क्या है टू और एच यहां पर क्या है थ्री, सही लिखा मैंने। परपेंडिकुलर की लेंथ टू होगी और हाइपोटेन्यूज की लेंथ थ्री होगी, मैं सही लिख रहा हूं। हाँ, ये ए थीटा है, कुछ भी एंगल है। जैसे आप देखिए, जैसे कोई राइट एंगल ट्रायंगल होता है, हमने ए बी सी लिखा है इसका, तो हम इसको थीटा मान लें या साइन ए लिख दें, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपको यहां पर ट्रायंगल बनाने की जरूरत नहीं है। हां, अगर वो आपसे कह देते कि in any triangle A B C sine A is this, तो आपको ट्रायंगल बनाना पड़ेगा, क्योंकि ए बी सी डिसाइड करेंगे कि हाइपोटेन्यूज क्या होगा, परपेंडिकुलर क्या होगा और बेस क्या होगा। सही कह रहा हूं मैं?
देखिए अब दो साइड ये हमने P को टू और H को थ्री माना, मैं सही लिख रहा हूं? इधर देखिए P सही नहीं लिख रहा हूं भाई, ये बताइएगा टू अपान थ्री है तो क्या परपेंडिकुलर टू होगा? रेशियो है, रेशियो को हम हमेशा लोएस्ट टर्म में लिखते हैं, तो यहां क्या मानेंगे, इसको हम टू के मान लेंगे और इसको हम थ्री के मान लेंगे, क्योंकि हमने मान लिया है कि जो कॉमन रेशियो आपका है उससे हमने कैंसिल कर दिया है इसको। अब कौन सी ती, तीसरी साइड हमको नहीं मालूम, एच मालूम, पी मालूम, तो क्या नहीं मालूम, पहले तो बेस निकालो आप। तो आप जानते हैं, आप लिखेंगे we know that, हम एक फॉर्मूला जानते हैं h square is equal to P square plus B square. Formula यही लिखिएगा चाहे आपको कुछ भी निकालना हो, अदरवाइज हमको तो बी निकालना है तो फॉर्मूला तो बी का हम लिखेंगे, लेकिन गलती नहीं होनी चाहिए। एच स्क्वायर मतलब थ्री के का स्क्वायर, पी स्क्वायर मतलब टू के का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा nine k square is equal to four k square plus b square. इसको इधर शिफ्ट करेंगे तो b square will equal to five k square, तो बी क्या निकलेगा, के अंडर रूट फाइव। तो आपको बेस मालूम हो गया। अब जब तीनों आपको साइड्स मालूम है तो हर ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो आपको निकालना आता है। फट से पंडित जी को इनवाइट करो, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अब आपको निकालना क्या है, कॉस थीटा, फिर टेन थीटा, फिर कॉट थीटा, फिर सेक थीटा, नाम कोई भी ऊपर नीचे कर सकते हो, फिर कॉसेक थीटा। कॉस थीटा क्या होता है, S C T, B upon H. Tan क्या होता है, P upon B. Cot tan का उल्टा होता है तो B upon P. Sec cos का उल्टा होता है एच अपान बी, और ये साइन का उल्टा होता है तो एच अपान पी। सभी साइड्स रख दो उठा करके, आंसर आ गया आपका। बी की वैल्यू क्या है, बेसिस के रूट फाइव, तो k root five upon h क्या है, थ्री के, के कैंसिल आउट तो आएगा रूट फाइव अपान थ्री। यहां रखेंगे पी की वैल्यू कितनी है, टू के, और बी कितना निकला है, k root five, k cancel हो गया, two by root five. B की वैल्यू यहां पर क्या है, के रूट फाइव, पी की वैल्यू कितनी है, टू के, तो आएगा रूट फाइव बाई टू। अच्छा, ये नहीं पूछेंगे आप कि आप इसका स्क्वायर रूट प्लस माइनस क्यों नहीं लिख रहे, या आप नहीं पूछेंगे कि आप जब स्क्वायर रूट निकाल रहे हो इसका तो इसको आपने प्लस माइनस क्यों नहीं लिखा भाई। साइड की लेंथ प्लस माइनस नहीं हुआ करती, because it is the length of side, ये हमेशा पॉजिटिव ली जाएगी, ठीक है।
ये एच अपान बी, एच कितना है थ्री के, अपान बी कितना है K root five is equal to three upon root five. ये तीसरा अपने आप निकालो, कॉसेक थीटा अपने आप निकालिए, लिख देते हैं, यही आप कहेंगे आपने अपने आप निकाला है। तो ये आएगा थ्री के अपान P two K three upon two. Calculation check करते रहिएगा, कभी कभी क्या होता है कहीं कोई चीज़ उल्टा हो जाती है जल्दी जल्दी में, क्योंकि रब होने के बाद में ये आपके पास रहती है, हमारे पास से गायब हो जाती है। देखिए याद रखिएगा जो वर्किंग डेज होंगे, ठीक है पार साहब, वर्किंग डेज में आपकी क्लास साढ़े सात की होगी, ठीक है, और अगर छुट्टी है संडे वगैरह को क्लास लगभग चार के आसपास होगी या किसी टाइम शेड्यूल हो सकती है आपके हिसाब से, हमारे हिसाब से, ठीक है। वर्किंग डेज में मंडे टू जो भी होगा सैटरडे साढ़े सात की क्लास होगी, ठीक है। अच्छा, यानी अगर एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो मालूम है और आपको अदर निकालना है तो क्या करेंगे आप? आप पहले भाई एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो मालूम होने का मतलब क्या होता है, मालूम ये दो साइड का रेशियो दिया हुआ है, तो दो साइड का रेशियो दिया है तो पहला काम तो थर्ड साइड निकालिए। जब तक आपसे ये ना कहें इन ट्रायंगल एबीसी, तब ट्रायंगल को मत छेड़िएगा, क्योंकि ट्रायंगल एबीसी में और राइट एंगल पे हाइपोटेन्यूज डिसाइड करो, आप डायरेक्ट पी अपान एच करके वो ऐसे निकाल देंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन और लेते हैं, लिखिए इन ट्रायंगल एबीसी, अब नाम आ गया, in triangle ABC angle B is right angle, in triangle ABC angle B is right angle, angle B is right angle, AB is 24 centimetre, angle B जो है या 90 डिग्री है, ये क्वेश्चन कोई है, और AB is 24, AB is 24 and BC is 7।
तो आपसे कह रहे हैं फाइंड करिए। पहली बात आपसे कह रहे हैं कि साइन ए निकालो, साइन ए निकालो कॉमा कॉस ए निकालो और साइन सी निकालो, कॉस सी निकालो। इनटू नहीं है, कॉमा लगाए हैं। साइन सी निकालो और कॉस सी निकालो। हमने कहा जब तक आपसे ट्रायंगल के बारे में बात न करें कि किस ट्रायंगल में तामझाम है, तब तक आप ट्रायंगल नहीं लेंगे, लेकिन यहां तो ट्रायंगल आ गया बीच में, तो आप सबसे पहले तो ट्रायंगल बनाइए। बना लिया triangle, it is right angle to B. तो आप ट्रायंगल बनाया और ये राइट एंगल टू बी हो गया। ए और सी को आप अपने आप डिसाइड कर लीजिएगा। हमने इसको ए डिसाइड किया, इसको सी किया, इसको ए डिसाइड कर लिया, ये आपकी मर्जी है। ए बी ट्वेंटी फोर है, ए बी ट्वेंटी फोर है, बी सी सेवन है। सबसे पहला काम तो आपको ए सी निकालना पड़ेगा। ए सी साइड का नाम क्या है? हाइपोटेन्यूज। तो सबसे पहले तो ए सी निकालिए बाय पाइथागोरस थ्योरम। क्या होगा ये? A C square is equal to A B square plus B C square, यानी ये ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर। बहुत जल्दी से बताओ ट्वेंटी फोर का स्क्वायर क्या होता है, बहुत जल्दी बताइए। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर फाइव, कम से कम थर्टी तक के स्क्वायर आपको मालूम होने चाहिए। फाइव सेवेंटी सिक्स और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, ये कितना आएगा सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो एसी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ये साइड आपका निकल आया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो सबसे पहला काम आपने क्या किया, थर्ड साइड निकाली है। फिर हम बता रहे हैं जब तक आपसे कहे ना कि ट्रायंगल में हम दे रहे हैं तब तक आप ट्रायंगल ड्रॉ न करिए। हाँ, ट्रायंगल कहेंगे तब तो ड्रॉ करना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सी साइड एच है, पी है, बी है। अब बताइए हमने यहां पर एच और पी, एच तो लिखा हमने, बी और पी क्यों नहीं लिखा? यहां पर बेस और हाइपोटेन्यूज क्यों नहीं लिखी हमने? क्योंकि ये अभी डिसाइडेड नहीं है। डिसाइडेड नहीं है मतलब ये एंगल डिसाइड करेगा कि किसका नाम परपेंडिकुलर लिखा जाए, किसका नाम बेस लिखा जाए। नोटेड डाउन, लिख लिया इसको। अच्छा, अब देखो पहला पार्ट हम निकालने जा रहे हैं साइन ए। फर्स्ट से पंडित जी को बैठा लो, पंडित बद्री प्रसाद जी आ जाओ, हर हर बोले, ये लिखना पड़ेगा आपको, ये आपको हेल्प करेंगे। देखो पहला पार्ट आपको साइन ए निकालना है। फर्स्ट से पंडित जी को देखो साइन ए क्या होता है, P upon H, P upon H. आप पार्ट साहब आप बताइए एंगल ए के हिसाब से कौन सी साइड पी है?
साइड पहचानने का, ए? साइड पहचानने का तरीका क्या होता है? जिस एंगल को हम कंसीडर कर रहे हैं उसके सामने की साइड को हम परपेंडिकुलर कहते हैं। तो ए के सामने कौन? बीसी, तो बीसी। एच की पहचान पहले से मालूम है, AC that is seven upon twenty five. मैंने इसीलिए परपेंडिकुलर बेस को इस डायग्राम में इंडिकेट नहीं किया था क्योंकि उसकी position according to the angle change हो जाएगी। दूसरा इसी में कह रहे हैं कॉस ए निकालिए। पंडित जी कॉस की वैल्यू क्या दे रहे हैं? बी अपान एच दे रहे हैं, बी अपान एच। अब बताइए जब ये परपेंडिकुलर हो जाएगा ए के हिसाब से तो बेस क्या हो जाएगा? A B, A B upon A C that is twenty four upon twenty five. Second part जरा करिए अपने आप। नहीं, जब ए दिया है तो नहीं लिख रहे हैं हम, हमें दिया है ना, थीटा लिखिए कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने ए और सी जानबूझ के दिया, वो जानते थे जब ए लिखेंगे तो ये एंगल, देखिए ट्रायंगल में एंगल लिखने का तरीका, जिस एंगल को ये वर्टिक्स जो वर्टिसेस है ना इसी को एंगल भी लिख लेते हैं, यही वर्टिसेस एंगल का भी काम करते हैं डायरेक्ट, ठीक है। थीटा लिख सकते हैं लेकिन थीटा नहीं लिखेंगे क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में इंडिकेट कर रखा है ना इन्होंने। अब देखिए सेकंड पार्ट में कह रहे हैं कॉस सी, तो कॉस सी वैसे तो बी अपान एच होता है। अब इस एंगल सी के हिसाब से बेस कौन, एंगल सी के हिसाब से बेस किसका नाम होगा, फट से बताइए। इस एंगल के हिसाब से बेस कौन सी साइड होगी? बीसी हो जाएगी, BC upon AC that is seven upon twenty five. और फिर कह रहे हैं आप साइन सी निकालिए, साइन सी होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये हो जाएगा A B upon A C that is twenty four upon twenty five. Have you got it? ये नई चीज है, समझ में आ रही बात? बस साइन कॉस टेन उनके रेसिप्रोकल से याद कर लीजिएगा, थोड़ा बहुत पंडित जी से हेल्प लीजिएगा, लेकिन कुछ अपना दिमाग लगाइएगा और फिर लिखिएगा इसको। Noted down.
रब कर सकते हैं इसको। एक क्वेश्चन लिखिए, if tan theta plus one upon tan theta given है, if tan theta plus one upon tan theta is equal to two, तो फाइंड करना है tan square theta plus one upon tan square theta is equal to पता नहीं। कैसे लगाएंगे, कुछ दिमाग लगा रहे हैं आप। अब आप कहेंगे साहब कोई साइड तो दी नहीं गई है, परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज कुछ नहीं दिया गया है, आपको इस रिजल्ट से ये रिजल्ट निकालना है। जरा देखने की कोशिश करिए कि ये रिजल्ट कब ऐसे आएगा, कुछ दिख रहा है ये रिजल्ट कैसे आ रहा है, कुछ क्या करें कि ये रिजल्ट आ जाए। अगर मैं कहीं पर a plus B दे दूं, जरा इसको देखिएगा, a plus B दे दूं और आपसे मैं a square plus B square मांगूं, तो आप उसमें क्या करें कि a square plus B square आ जाए। नहीं, आगे क्या आएगा मुझको नहीं मालूम, a square plus B square कैसे लाया जाए। बस बस हो गया, कर दीजिए। देखो गिवन क्या है, गिवन ये है कि tan theta plus one upon tan theta is equal to two. अभी हमने कहा भाई a plus B given है, कुछ भी गिवन है, मतलब फाइव गिवन है, और हमने कहा a square plus B square कहीं से लाओ, तो आप जानते हैं अगर मैं स्क्वायरिंग कर देता हूं तो a square plus B square तो आएगा ही। अब वो ए बी आएगा कहां जाएगा वो बात की बात है। स्क्वायरिंग बोथ द साइड करिए, squaring both the side, squaring both the sides. देखो ध्यान से, तो इसको स्क्वायरिंग करेंगे तो आएगा tan theta plus one upon tan theta to the whole square is equal to four. अब यहां पर हम अप्लाई करेंगे a plus B whole square. पढ़ रखा आपने a square plus B square plus two A B, तो ए स्क्वायर मतलब tan square theta plus B square मतलब one upon tan square theta plus two into a हो गया टेन थीटा और बी हो गया one upon tan theta is equal to four. ये चीज आ रहा है ना आपके उसमें, कोई कट जाए बता दीजिए अगर बाहर निकल जाए। अब ये तो आपको दिख रहा होगा, ये कैंसिल्ड हो जाएंगे, तो ये आ गया tan square theta plus one upon tan square theta is equal to four, और ये टू जाके माइनस हो जाएगा, दैट इज टू।
समझ में आई बात? निकालिए फिर हम बात करते हैं। अच्छा ठीक, हमने थोड़ा बढ़ा दिया इसको। अब आप tan cube theta plus one upon tan cube theta निकालिए। चलिए एक पार्ट और आपको बढ़ा दिया कि tan cube theta plus one upon tan cube theta की वैल्यू निकालो। पहले आप निकालिए फिर हम बात करते हैं। पार्ट ये नोट कर लिया? हाँ, इसे गिवन, ये ये छुपा दिए सब, ये गिवन है और इससे अब ये निकालिए आप। हमने ये पार्ट नहीं पूछा आपसे, आप या पूछ लिया तब इसको पूछ रहे हैं, दोनों तरीके से आप समझ सकते हैं। पार्ट से नोट कर लिया, समझ में आ रही बात? अब tan cube theta plus one upon tan cube theta निकालिए आप और सोचिए कैसे निकाला जाएगा। क्यूबिंग कर दीजिए, cubing both the side sides. <clears throat> तो ये हो जाएगा tan theta plus one upon tan theta to the whole cube is equal to two का क्यूब। अब a plus b whole cube के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, तो a plus b whole cube करिए, क्या होता है? A cube plus b cube plus three a b in bracket a plus b, वही अप्लाई कर दीजिए। हैं, ए बी टू आ रहा है, मतलब रिजल्ट इसका टू आ रहा है। हाँ आ रहा होगा, अभी हमने लगाया नहीं। वेरी गुड, फट से लगाइए, हम लगा रहे हैं अभी, इसको बताते हैं, चेक करते हैं, थोड़ा सा इसको रिफिलिंग कर लें। देखिए ध्यान से, क्यूबिंग किया आपने तो ये आ गया ए क्यूब मतलब tan cube theta plus one upon tan cube theta plus three a, a मतलब टेन थीटा, ये टू है, हाँ आ रहा होगा, अभी हमने देख लेते हैं। One upon tan theta in bracket tan theta plus one upon tan theta is equal to eight. अब देखो ये कैंसिल हो गया, ये निकालना है आपको, तो tan cube theta plus one upon tan cube theta plus three और ये ब्रैकेट है two is equal to eight. अब ये सिक्स उधर ट्रांसफर कर दीजिएगा तो ये टू हो जाएगा और इधर हो जाएगा tan cube theta plus one upon tan cube theta. तो यहां तो पूरा पैटर्न हमने अप्लाई किया, लेकिन आपका जब एग्जाम होगा तो उसमें पैटर्न नहीं अप्लाई करेंगे, फटाक से आप क्वेश्चन लगाएंगे। अच्छा, अब ये पकड़ में हमको नहीं आया, मैंने नोट कर लिया ना इसको, मैंने इसको पकड़ा नहीं, हमको निकालना था tan cube theta plus one upon tan cube theta. देखिए दूसरा तरीका, सेकेंड मेथड, हमें निकालना है tan cube theta plus one upon tan cube theta. अगर मैं इसको फैक्टराइज कर दूं तो कर सकता हूं, a cube plus b cube के फैक्टर क्या होते हैं? हाँ, a plus b in one bracket, second, yes yes you are right. तो a cube plus b cube के फैक्टर होते हैं a plus b in one bracket, a square plus b square minus a b. अब साथ ही साथ लिख रहे हैं तो लिख ही लेते हैं a cube minus b cube, a minus b in one bracket, a square plus b square plus a b. तो हम क्या करें, a cube plus b cube को फैक्टराइज कर दें, तो ये आएगा, एक ब्रैकेट में आएगा tan theta plus one upon tan theta, एक ब्रैकेट में, दूसरे में आएगा a square tan square theta plus one upon tan square theta minus a b tan theta into one upon tan theta. ये टू गिवन है और ये अभी आप निकाल चुके हैं टू, और माइनस ये कैंसिल हो गया, ये वन आ गया, two minus one is one, that is two. तो this is your answer. तो इस ये तरीका भी आपका हो सकता है। यानी अगर एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो मालूम है, अदर, ये तो अलग मेथड हुआ जाकर के, ये थोड़ी अलजेब्रा लग गई इसमें कि भाई a square plus b square कैसे निकाला जाएगा। अगर एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो मालूम है, अदर टू अदर फाइव निकालने हैं, तो सबसे पहला काम क्या करेंगे आप, थर्ड साइड निकालेंगे। अब आप कहेंगे साहब के लिखे ना लिखे तो चलेगा, जैसे अभी हमने कहा ना कि भाई साइन थीटा आपका टू अपान थ्री आ रहा था, ये पी अपान एच होता है, तो पी को आपने टू माना है, एच को आपने थ्री माना, कोई दिक्कत नहीं है, टू थ्री मान के लगा लीजिए आ जाएगा। लेकिन जब आप प्रोसीजर अप्लाई करके कहीं इसका सोल्यूशन दिखा रहे हैं तो वो एग्जामिनर इसको कट कर देगा, तो two doesn't mean two, that may be twenty and thirty, तब आपको के लिखना जरूरी है, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ध्यान से समझिएगा, टफ नहीं है, लेकिन चूंकि नई चीज है, बिल्कुल नया इंट्रोडक्शन है, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है। जैसे हमने आपसे कहा कि three tan theta is equal to four, given है three tan theta is equal to four, और हमने कहा फाइंड करिए आप Four cos theta minus sine theta, four cos theta minus sine theta upon two sine theta plus, sorry, two cos theta plus sine theta, two cos theta plus sine theta, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। देखिए दो तरीके हैं, एक तो सोल्यूशन आपको देना है एग्जामिनर को, पूरा प्रोसीजर अप्लाई करेंगे, एक शॉर्ट तरीका होता है, दोनों तरीके हम बताते हैं। इसको देखने के पहले एक चीज आप जरा समझ लीजिएगा। यहां पर देखिए, अभी आपने पढ़ा है tan theta is equal to P upon B होता है, ये पढ़ा है ना, परपेंडिकुलर अपान बेस को आप लिखते हैं टेन थीटा, सही कह रहा हूं मैं? यानी अगर मैं न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को h से डिवाइड कर दूं तो कोई दिक्कत? अगर कोई रेशियो लिखा है और सेम चीज से आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को डिवाइड करें तो कोई दिक्कत है? ऊपर क्या लिखा है, पी अपान एच, तो एक्चुअली पी अपान एच क्या होता है, साइन थीटा, और बी अपान एच क्या होता है, कॉस थीटा। यानी अगर कहीं पर साइन अपान कॉस है तो उसको क्या ले सकते हैं आप, टेन थीटा, या टेन थीटा को हम साइन अपान कॉस लिख सकते हैं, सही कह रहा हूं मैं? थीटा को कैंसिल मत कर देना कि they are not given in multiplication, ये एंगल का थीटा हो, एंगल का साइन होता है, ये मल्टीप्लाई नहीं होता है। अच्छा, टेन का रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉट थीटा। तो अगर मुझसे कॉट थीटा पूछ लें तो कॉट थीटा को हम लिख सकते हैं cos theta upon sine theta. अब जरा समझिएगा इस क्वेश्चन को लगाने का तरीका। एक हमने कहा तरीका होता है कि पूरा लॉन्ग मेथड निकालेंगे। देखिए क्या गिवन है आपको, फर्स्ट मेथड हम बताने जा रहे हैं आपको। दिखा था three tan theta is equal to four, तो टेन थीटा की वैल्यू क्या आ गई, फोर अपान थ्री। पंडित जी का हेल्प लीजिए, तो ये क्या लिखा है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो पी अपान बी लिखा है ना, ये क्या लिखा, पी अपान बी। तो पी क्या दिया है, फोर के, और बी क्या दिया है, थ्री के। पहला काम आप एच निकालिए। अब you apply the formula, you find h. I am not going to calculate it, direct मैं लिख देता हूं, ये आएगा फाइव के, सही कह रहा हूं। अब आप क्या करिए, इन वैल्यूज को उठा के यहां रख दीजिएगा। देखिए क्या निकालना है आपको, निकालना है four cos theta minus sine theta upon two cos theta plus sine theta, सही कह रहा हूं। अब देखिए फोर कॉस थीटा होता है बेस अपान हाइपोटेन्यूज, बेस कितना है थ्री के, upon five K minus sine theta P upon H four K upon five K whole upon two cos theta two cos theta B upon H three K upon five K minus plus sine theta four K upon five K. इसको यहां से यहां मत कैंसिल कर देना, क्योंकि ऐसे कैलकुलेशन लोग करते हैं। ये के कैंसिल हो गया, ऊपर हो गया फोर थ्री जा twelve by five minus four by five upon six by five minus four plus four by five. Five LCM ले लीजिएगा, ऊपर क्या आएगा twelve minus four upon five upon six plus four upon five, five five cancel हो गया, तो आगे आपका कितना आएगा एट अपान टेन, यानी कि four upon five. Calculation check कर लेना, कभी कभी हमने बताया कि बहुत स्पीड में करने में मल्टीप्लाई वगैरह में कहीं डिस्टर्ब हो जाता है। Is it correct? वो उससे मतलब नहीं है, वो रिजल्ट उसका आया है, वो ठीक है। हाँ, ये हम प्रूफ कराने, हम प्रूफ कह सकते हैं, proof that it is equal to sine theta, तो वैल्यू के हिसाब से प्रूफ भी हो गया, ठीक है, वो एक अलग चीज है। ये रिजल्ट साइन थीटा आपको नहीं देता है, लेकिन प्रूफ दे सकते हैं आप, ये हम कर नहीं रहे हैं। ये नोट कर लिया आपने, पार्थ नोट कर लिया। अब जरा देखिएगा, अब आप कहेंगे साहब ये बताइए कि मैं जो एग्जाम देने जा रहा हूं उसमें तो बड़ा जल्द, जल्दी जल्दी करना पड़ता है, और ये आप कह रहे हो ये sine theta P upon H, एक तो बहुत जल्दी आपको करना होगा। जरा समझिएगा, आपको टेन थीटा दिया है फोर अपान थ्री, जस्ट बहुत दिमाग समझिएगा, है टफ नहीं है। टेन थीटा दिया फोर अपान थ्री, क्या यहां टेन थीटा लाया जा सकता है? डायरेक्ट टेन थीटा लाया जा सकता है? साइन कॉस के रिलेशन में कहीं टेन आता है? अभी हम बता चुके हैं, साइन कॉस के रिलेशन में कहीं टेन आता है। अभी आप पढ़ चुके हैं कि साइन अपान कॉस को टेन लिखा जा सकता है। अभी हम क्या बता, बता चुके हैं कि sine theta upon cos theta को टेन थीटा लिखा जा सकता है। यानी अगर मैं यहां पर साइन अपान कॉस ला सकता हूं तो उसको टेन लिख सकते हैं। तो अब सिंपल सी बात है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को कॉस से डिवाइड कर दो। क्या करेंगे? Dividing numerator and denominator by cos theta.
अब देखिए कॉस से सभी को डिवाइड करना है। जब मैंने इसको डिवाइड किया तो ये फोर बचा, माइनस जब साइन को डिवाइड किया तो ये आ गया sine theta upon cos theta upon <clears throat> इसको डिवाइड किया तो टू बचा, ये आ गया sine theta upon cos theta. अब साफ साफ दिख रहा है फोर माइनस ये टेन थीटा है, ये टू प्लस टेन थीटा है। डायरेक्ट टेन की वैल्यू रख दो उठा करके, तो four minus four upon three, two plus four upon three. LCM लेंगे तो four three twelve minus four, eight upon three upon ten upon three, that is eight upon ten, that is four upon five. बात समझ में आई? बात समझ में आई कि नहीं आई? देखिए ये ये ऐसा नहीं कि आप अपने एग्जाम में नहीं कर सकते, this is also the exam work. ये, ये आप फेयर कर सकते हैं। अगर आपको टेंथ लेवल में भी इसको करना पड़े तो आप ये तरीका अडॉप्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Everything is clear here. हाँ वो अलग की बात है कि वहां ये चीज हम डायरेक्ट कर देंगे, लिख देंगे, मन में कर लेंगे, वहां आपको यहां पर शो करना पड़ेगा। नोट करिए इसको। हाँ जी, अरे अभी एक मिनट पहले मैं आपको बता रहा था, आपको याद हो, ध्यान नहीं दे रहे हो आप। टेन थीटा को पी अपान बी लिखते हैं, मैंने एच को डिवाइड किया था ऊपर नीचे तो ये साइन अपान कॉस आया था, नहीं आया था। ये एक ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी भी है। क्या है? ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज अभी और पढ़ाई जाएंगी। ये एक ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी है, ये नोट करिए, नोट कर लिया इसको। अब जरा समझिएगा, मैं ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी वर्ड यूज कर दिया हमने, तो अब वर्ड यूज किया है तो उसके बारे में बात भी कर लेते हैं। आइडेंटिटी क्या होती है? आइडेंटिटी और इक्वेशन में क्या अंतर है? हमने कहा ना, ये नोट कर लिया पार्थ, नोट डाउन। समझ में आ रही बात जो हम पढ़ा रहे हैं? समझ में आ रही बात? अब आप कहेंगे आपके सामने तो यसी बोलना पड़ेगा, थोड़ा खराब लगता है ना, कल्चर नहीं कहता कि टीचर के सामने कह तो नहीं समझ में आ रही बात। थोड़ा अरे भाई जैसे हम पूछे समझ में आ रही हो, हमारे सामने कहोगे नहीं समझ में आ रही तो ठीक नहीं लगेगा ना, सामने कहना पड़ता है समझ में आ रहा है। सुनिए, थोड़ा टाइम ज्यादा दीजिएगा इसको, क्योंकि नई मैथमेटिक्स की ब्रांच है, थोड़ा सा टाइम ज्यादा देना। इसमें पंडित जी का हेल्प लेना, पंडित बद्री प्रसाद का। अभी मैं एक वर्ड यूज किया कि टेन थीटा को लिखा जा सकता है sine theta upon cos theta, और हमने कहा यह ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी है, ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी कहा हमने। ये आइडेंटिटी क्या होती है? ये वर्ड हमने यूज कर दिया। एक होता है इक्वेशन, एक होता है आइडेंटिटी। देखो ध्यान से, अगर मैं कहूं x square minus two x plus one is equal to zero, और मैं कहूं ये इक्वेशन है या आइडेंटिटी, जरा समझिएगा, मुझे ध्यान से देखिए। अगर मैं यहां पर x को वन पुट कर देता हूं लेफ्ट हैंड साइड में, तो यह बन जाएगा one square minus two into one plus one, that is one minus two plus one, two minus two zero आ रहा है। यही तो आपकी right handed value, right hand side में वैल्यू है। अच्छा, मैंने x को कहा टू पुट करो एलएचएस में, तो आपने कहा four minus four plus one is equal to one, ये जीरो नहीं है, यानी ये राइट हैंड साइड नहीं है। तो आप क्या कहेंगे कि इस इक्वेशन को x is equal to one तो सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब x is equal to one रखने पर इसकी लेफ्ट साइड और राइट साइड की वैल्यू सेम आ रही है, लेकिन इसको टू सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो this is true for some particular values of x, so this is called equation. समझ में आ रही बात? इक्वेशन क्या होती है? कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज के लिए सही होती है। समझ में आ गई बात? इक्वेशन क्या होती है? तो आप कहेंगे equation is true for some particular values of x या y, जिस टर्म में वो दी हुई है। अब मैं आपसे कह रहा हूं आइडेंटिटी क्या होती है। देखिए, मैंने आपसे कहा x plus one whole square, तो आपने कहा x square plus one plus two x. आप x को कुछ भी रख दीजिए यहां पर, देखिए x को रखो जीरो, एल एच एस क्या आएगा? एल एच एस आएगा वन, आर एच एस क्या आएगा? आर एच एस आएगा वन। आप x को वन रख दीजिए, रख के देखिए एल एच एस क्या आएगा? एल एच एस आएगा फोर, आर एच एस क्या आएगा? आएगा फोर। आप अगड़म बगड़म तगड़म कुछ भी रख दीजिए x की वैल्यू, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की वैल्यू सेम आएगी। यानी आप क्या कह सकते हैं कि this is true for all the values of x. तो इसको कहते हैं आइडेंटिटी। क्या कहते हैं? आइडेंटिटी। यानी इक्वेशन जो होता है वो कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज के लिए सही होता है और आइडेंटिटी हर वैल्यू के लिए सही होती है। समझ में आ गई बात? तो ये है basic concept of trigonometrical ratio. Trigonometry का है। इसके जो क्वेश्चंस आपकी एक्सरसाइज में है उन्हें लगाने की कोशिश करेंगे, फार्मूले रटने की कोशिश करेंगे। रटना रटना पड़ेगा। साइन अपान कॉस टेन होता है, साइन पी अपान एच होता है, बी अपान एच क्या होता है, कौन किसका रेसिप्रोकल होता है, सो कर लीजिएगा। नेक्स्ट में आपके क्वेश्चंस को और डिस्कस किए जाएंगे, कुछ और क्वेश्चंस उसमें हम बताएंगे, आपसे लगवाएंगे, कुछ हम बताएंगे। इसके बाद trigonometric आइडेंटिटी आएगी।